भारती महिला क्रकेट टीम की कप्तान हर्मन प्रीत कौर इस वक्त लोगों के निशाने पर आ गई है। पोस्ट मैच सेरिमनी के दोरान भी कुछ ऐसा कहा जिसको लेकर उनकी आलोचना हो रही है। मैच के बाद हर्मन प्रीत ने खुद को आउट दिये जाने के अंपायर के फैसले को निराशा जनक बताया। उन्होंने का, मुझे लगता है इस खेल में हमें बहुत कुछ सीखने को मिला है, यहां तक के क्रिकट से अलग बिजिस तरह की अंपायरिंग होई है, उससे हम लोग हैरत में है। अगली बार जब हम बंगलादेश आएंगे तो यह सुनश्चित करेंगे कि हमें इस तरह की अंपायरिंग से डील करना होगा और हम उसके हिसाब से खुद को तयार करेंगे। हर्मन प्रीट की नाराजगी यहां भी खत्मे नहीं। मैच के बाद जब दोनों टीमें अपने अपने कपतानों के साथ प्रॉफी के साथ फोटो कहिचवाने पहुची तो हर्मन प्रीट को और ने कुछ कहा। और इसके बाद बंगलादेश की कपतान निगार सुल्ताना अ उन्हें भी बुला लीजिए, हमें उनके साथ भी फोटो कहिचवानी है। मेजबान मंगलादेश की कपतान निगार सुल्ताना ने कहा कि हर्मन प्रीट को एक खिलाडी होने के नाते बहतर बरताव करना चाहिए थो। मैच के बाद प्रेस कांफरेंस में भारते क्रिकेटर इसमती मंदाना ने अपनी कपतान हर्मन प्रीट कोर के बरताव पर ये कहते हुए बचाव किया है कि कभी-कभी गुस्से में ऐसा हो जाता है। हर्मन प्रीट कोर को अपने एक्शन और शब्दों को लेकर सावधानी बरतने के लिए कहा है। अंग्रेजी अकबार को दिये इंटर्विव में अंजुम चोपडा ने कहा है। जाए भारते करकर फैंस हो ये फिर किसी देश के उनका कहना है कि हर्मन प्रीट का जो विभार है वो अच्छा नहीं है उन पर जुर्माना लगना चाहिए। जाए भारते कि गल में हो अंग्रेजी अधिर चाहिए।